नमस्कार मैं डॉक्टर बियार बगडिया सीनियर जॉइंट रेप्लेस्मेंट सरजन मानिपाल हॉस्पिटल जेपॉर्ड आज मैं आपको सर्दियों में जॉइंट की जो तकलीब है वो क्यों बढ़ जाती है उसके बारे में डिसकस करूँगा और उसके बारे में बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम को कैसे रोका जा सकता है इस पेसिली जो सीनियर सीडिजन्स हैं उनके अंदर ये प्रॉब्लम ज्यादा बढ़ जाती है जैसे आस्त्मा हैं जैसे स्ट्रॉक हैं जैसे काडिक प्रॉब्लम है वैसे भी जॉइंट की प्रॉब्लम भी सरदियों में बढ़ जाती है ये प्रॉब्लम क्यू बढ़ जात तीसरा जाइंट में जो pen receptors होते हैं, उनकी sensitivity बढ़ जाती है। चोथा, Gounds यानि जो limbs का circulation होता है, वो सर्दियों में थोड़ा सा कम हो जाता है। vagoconstriction होता है इसलिए कारविद तो तो जाता है। और पांचवा की वाइटामिन डी जो है सर्दियों में थ्वड़ा सा कम हो जाता है क्योंकि दो कम होता है। यह इसके मुख्य कारण है जिसके कारण से लोगों को सर्दियों में जर्ण्स की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। अब सबसे महिन चीज क्या है कि पेसेंट क्या प्रॉब्लम लेकर के आपके पास आएगा। ज्यादातर पेसेंट्स जो जिनके पुरानी प्रोब्लम गुट्नों की चल्ली आ रही है, वो गुट्नों की तकलीप को हमेसा ज्यादा फील करता है सर्ध्यू में, और वो क्या पताता है कि मेरे को गुट्नों में दर्द बढ़ गया है या मेरी जकडन बढ़ जाती है, ऐसा कि मेरा पर है वों बहुत ही ताइट हो गया है या किसी चीज से बंदावा फील होता है या उसकý mobility हो कम हो जाती है इसके काण सी है वो इसको अपने आपको एक घर के अंदर ही या एक area में रेश्टिक करने की कोशित करता है इख प्रोब्लम को कैसे कम किया जा सकता है इसके लिए हम कुछ प्रिवेंटिव पार्ट आप से डिसकस करेंगे सबसे इंपोर्टेंट चीज है कि आपको सरदी से बचना है अब सरदी से कैसे बचे जब भी आप बाहर जाते हैं तो सरीर को पूर्ट या कपड़ों से कवर करके जाने चाहिए गरम कपड करने जाते हैं वह इंडोर में बढ़ानी चाहिए साइकलिंग हो गया है इंडोर बहुत सारी एक्सिसाइज है योगा है वह आप कर सकते हैं जिसके कान से आपको सर्दी से बचा हो सकता है इसके अलावा आपको वाइटामिन डी की यूज़ी ज्यूर्ट पड़ती है अलावा आपको जो ड्राइफूट जो अमेगा 3 फैटी आचिट्स होते हैं वह यूज करने चीए और ड्राइफूट में कुछ भी उसका कर सकते हैं इवन मुफली और यह सब भी आप यूज कर सकते हैं इसके अलावा आप जब भी बहार जाएं तो समय कुछ उंच करें जि आपर को जापने के पास में जिनका नीय रिप्लेस्मेंट होता है या दो-तीन में पहले ही जिनका हुआ है वो सर्द्यों में आकर के कहते हैं कि साथ हमारे पेरों में बहुत सारी स्टिफनेस है बहुत जक्ड़न है ऐसा लगता है कि मेरा जोईंट किसी चीज से बंद गया है और वह स्टिफनेस क्यों होती है क्योंकि जब जॉइंट की स्ट्रक्टर्स हील होती है तो वहाँ फाइब्रोसिस बनता है और वह सर्दियों के कान से कॉंट्रेक्ट करता है या जो लिगामेट्स होता है तो उसको स्टिफनेस फील होती है लेकिन उसको यदि एक्ससाइज करे है immunite by अच्य बढ़ जाती है और पेशेंट का जो recovery वह फास्ट हो जाता है इसलिए joint replacement भी सर्द्यों में एक बैस्ट ऑप्शन है कई लोग इंडिया में इस विए जासे नॉर्थ लीजिया में को दिखाएं, प्रामस लेगा, जान्याब।